नमस्कार दोस्तों, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज हम 15 मिनट में बहुत ही टेस्टी मिठाई बनाकर तैयार करेंगे। और ये मिठाई अगर आप बाज़ार से ख़रीदते हैं तो बहुत ज़्यादा महंगी मिलती है, लेकिन अगर हम घर में बनाते हैं तो बहुत सस्ते में मिठाई बनकर तैयार हो जाती है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। तो आइए दोस्तों, इसे बना लेते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई लेंगे और उसके अंदर लेंगे एक कप दूध। दूध को हम पहले उबलने देंगे। तो दूध में उबाल आ चुका है तो अब हम इसके अंदर चीनी डालेंगे। तो मैं इसमें वन थर्ड कप चीनी डाल रही हूँ और चीनी को डाल के फिर हम इसे चलाते हुए चीनी के घुलने तक पकाएंगे। तो अब चीनी घुल चुकी है तो अब हम इसके अंदर डाल देंगे इलायची का पाउडर। तो मैं इसमें एक छोटा चम्मच इलायची का पाउडर डाल रही हूँ। इलायची का पाउडर डाल के भी इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसके अंदर मिल्क पाउडर डालेंगे। तो मैं इसमें एक cup milk powder डाल रही हूँ। मिल्क पाउडर डाल के इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे अब हम गाढ़ा होने तक पकाएंगे। हमें इसे तब तक पकाना है जब तक कि ये कढ़ाई पूरी तरीके से ना छोड़ दे। तो अब आप देखिए ये हल्का हल्का गाढ़ा होना शुरू हो गया। तो इस टाइम में हम इसके अंदर घी डालेंगे। तो मैं इसमें एक बड़ा चम्मच घी डाल रही हूँ। घी डालने से इसमें सॉफ्टनेस आएगी और साथ में इसका टेस्ट भी अच्छा आता है और कढ़ाई में ये चिपकता भी नहीं है। और अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर ही इसे पकाएंगे, क्योंकि इस समय ये बहुत जल्दी गाढ़ा होने लगता है तो नीचे की साइड ये लग सकता है, इसलिए हमें बहुत ध्यान से चलाना है। तो अब आप देखिए इसने कढ़ाई छोड़ना शुरू कर दिया है। तो इस टाइम हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और फिर इसे चलाएंगे। ऐसा करने से ये चिपकना बिल्कुल बंद हो जाता है। तो अब ये कढ़ाई में बिल्कुल नहीं चिपक रहा है। तो अब हम इस मिक्सचर को किसी बोल या बर्तन में निकाल लेंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। तो जब तक हमारा मिक्सचर ठंडा हो रहा है तब तक हम इसकी stuffing तैयार कर लेते हैं। तो stuffing के लिए सबसे पहले कोई बोल या बर्तन लेंगे और उसमें ले लेंगे 100 ग्राम desiccated coconut यानी कि नारियल का बुरादा। साथ में इसमें पिसी हुई चीनी डालेंगे। तो ये मैं वन फोर्थ कप डाल रही हूँ। अगर आप चम्मच से देखते हैं तो ये चार से पाँच बड़े चम्मच आप चीनी इसके अंदर डाल सकते हैं। साथ में आधा छोटा चम्मच इसमें इलायची का पाउडर डालेंगे और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसके अंदर दूध डालेंगे। तो ये मैंने वन फोर्थ कप दूध लिया है और इसमें मैं Orange food colour डाल रही हूँ। अगर आपके पास फूड कलर ना हो या फिर फूड कलर डालना पसंद नहीं करते हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। और फूड कलर डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इस दूध को डालेंगे इस desiccated coconut और चीनी के मिक्सचर में। तो हमें दूध थोड़ा थोड़ा डालना है, बहुत ज़्यादा दूध नहीं डालेंगे क्योंकि ये मिक्सचर बिल्कुल भी गीला नहीं होना चाहिए, इस बात का हमें ध्यान रखना है। तो मैंने चम्मच से इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम हाथों से अच्छे से मसल कर इसे मिक्स करेंगे। तो हमें इसे तब तक मिक्स करना है जब तक कि ये बंधने ना लगे। जैसे हम लड्डू बनाते हैं तो बंधने लगता है, वैसे ही हमें इसे मिक्स करना है।
तो अब मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए ये बंधने लगा है, तो हमारा मिक्सचर बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए। तो अब हम इसके छोटे-छोटे बॉल्स बनाकर तैयार करेंगे। इसके जो बॉल्स बनेंगे वो छोटे साइज़ के बनेंगे, हम बहुत बड़े साइज़ के बॉल्स नहीं बनाएंगे। तो आप देख सकते हैं मैं थोड़ा-थोड़ा मिक्सचर लेके जैसे हम लड्डू बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही मैंने इसे बना लिया है। इसी तरीके से हम सभी बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। तो मैंने सारे बॉल्स बना लिए हैं और अब हम stuffing शुरू करते हैं। तो जो हमने मिक्सचर ठंडा होने के लिए रखा था वो ठंडा हो चुका है। तो जब ठंडा हो जाएगा तो एक बार हम वापस से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैंने इसे एक बार मिक्स कर लिया है और अब हम हाथों में थोड़ा-थोड़ा सा मिक्सचर लेंगे और इसे इस तरीके से हाथों से रोल कर लेंगे और रोल करने के बाद फिर उसे हम प्रेस कर देंगे। और अब हम इसके अंदर stuffing डालेंगे और stuffing डालने के बाद फिर हम इसे अच्छे से कवर कर देंगे। तो हमें पूरा इसे कवर कर देना है और कवर करने के बाद जैसे हम हाथों से लड्डू दबाकर बनाते हैं वैसे ही हमें इसे प्रेस करना है ताकि ये अच्छे से अंदर की ओर चिपक जाए और फिर इस तरीके से हम रोल कर लेंगे। तो इस वाले में stuffing हो चुकी है। इसी तरीके से हम सभी में stuffing कर लेंगे। तो एक बॉल में मैं और आपको stuffing करके दिखाती हूँ। तो जैसे हमने पहले हाथों में मिक्सचर लिया था वैसे ही ले लेंगे, फिर उसे अच्छे से रोल कर लेंगे और फिर फिंगर से प्रेस करेंगे और जो stuffing हमने तैयार करके रखी है वो इसके अंदर डालेंगे, फिर इसे कवर कर देंगे। कवर करने के बाद अच्छे से हाथों से इसे दबाकर फिर रोल करेंगे। फ्रेंड्स, आप कोकोनट की stuffing की जगह दूसरी stuffing भी कर सकते हैं, जैसे ड्राई फ्रूट्स की stuffing भी आप इसके अंदर डाल सकते हैं। और जैसे मैंने इसके अंदर मिल्क इस्तेमाल किया है बाइंडिंग के लिए, आप इसकी जगह कंडेंस्ड मिल्क का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस वाले में भी stuffing हो चुकी है और इसी तरीके से हम सभी को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो मैंने सभी को तैयार कर लिया है और हमारी मिठाई तैयार हो चुकी है, लेकिन अब हम इसे गार्निश करेंगे। इससे जो हमारी मिठाई है वो देखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगेगी। तो मैं इसके ऊपर चांदी की वरक लगा रही हूँ, लेकिन अगर आपको चांदी की वरक लगाना पसंद नहीं है तो आप इसकी जगह दूसरी तरीके से भी इसे गार्निश कर सकते हैं। और अब हम चांदी की वरक को इस तरीके से पेपर से प्रेस कर देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तो मैंने इन सभी को अच्छे से प्रेस कर दिया है और अब हम इसके ऊपर कुछ कटे हुए पिस्ते डालेंगे। आप इसकी जगह बादाम भी डाल सकते हैं। साथ में मैंने ये चेरी ली है, चेरी को मैं इस तरीके से काट कर डाल रही हूँ। इससे जो हमारी मिठाई है वो देखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगेगी। इसकी जगह आप रोज़ पेटल्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो मैंने इन सभी को गार्निश कर लिया है। आप देख सकते हैं जो हमारी मिठाई है वो देखने में बहुत सुंदर लग रही है और खाने में भी यकीन मानिए बहुत टेस्टी लगती है। बस आप इस रेसिपी को एक बार घर पे ज़रूर ट्राई करें और रेसिपी पसंद आए तो please like, share and subscribe करना ना भूलें और बेल आइकॉन पर भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।